फिर से शुरू करते हैं अपना कार्यक्रम, रंगारंगम कार्यक्रम जो चल रहा है एनसीईआरटी बैच, तो UPSC crack UPSC through the NCERT. मेरा विश्वास है एनसीईआरटी से ही होगा, प्रीलिम्स आपका एनसीईआरटी से निकलेगा। और करंट अपडेट करते रहिए, जैसा कि रणनीति मैंने आपको हमारे प्रीवियस लेक्चर अगर आप देख रहे होंगे तो अभी तक आप कुशल हो गए होंगे इस बात को समझने के लिए कि हमें एनसीईआरटी पढ़नी कैसे है। अगर हमें ये पीडीएफ आप अपने पास भी रख लीजिएगा, एक हार्ड कॉपी मैं कहूंगा आप मार्केट से परचेस कर लीजिए, सस्ती सस्ती किताबें होती हैं, और दो चार अलग अलग कलर के मार्कर पेन लेके बैठ जाइएगा, हाईलाइटर। जो चीज जितनी इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे हाईलाइट करूंगा आप भी वहीं पे हाईलाइट करिएगा। देखिए डू you know पे आइए। अब देख रहे हैं आप एनसीईआरटी कितनी बेहतरीन तरीके से लिखा गया और डू you know से क्वेश्चन बना था। क्या क्वेश्चन है, अगर आप इसको देखिएगा, the deepest mine in the world is South Africa, it is about 4 kilometre deep in search for oil, engineer have dug hole about 6 kilometre deep. यहीं से क्वेश्चन बना था, डिट्टो यहीं से क्वेश्चन बना हुआ है। ये देखिए यहीं से क्वेश्चन पेपर में आया है। पता नहीं आप लोग एनालिसिस करते हैं कि नहीं करते हैं। मैं पढ़ने से ज्यादा जो है ना एनालिसिस करता हूं, तब जाके जो है कोई चैप्टर स्टार्ट करते हैं या कोई चैप्टर मैं पढ़ता हूँ, क्योंकि मुझे पता तो होना चाहिए सवाल क्या है इस चैप्टर से। ये तो गहरे समुंदर जैसा UPSC, उतरते जाओगे खत्म नहीं होगा कभी भी, डूब जाओगे, बन जाओगे प्रोफेसर। ठीक है, प्रोफेसर नहीं बनना है। ठीक है, यहीं पे देखिए लिखा था, to reach to the centre of the earth which is not possible you will have to dig hole of 6000 kilometre deep the ocean floor. अगर आपको पृथ्वी के कोर में जाना है, आंतरिक एकदम अंदर जाना, तो लगभग लगभग 6000 किलोमीटर के आपको गहरा कुआं खदना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं, आज तक मानव ने केवल 12 किलोमीटर तक ही खन पाया है, उसके बाद पॉसिबल नहीं हुआ है। उसके कई रीजन है। तो यहां देखिए, the earth our homeland is a dynamic planet, it is a constantly undergoing changing inside and outside. Do you ever wonder what lie in the interior of earth, what is the earth made of. कितना कितना ब्यूटीफुल चार लाइन लिखा है। कह रहा है कि हमारा जो पृथ्वी है ये एक डायनामिक प्लानेट है, चेंज होता रह रहा है और अभी भी हो रहा है। इसकी chemical composition, physical composition change हो रही है समय के साथ। तो क्या आपको ये इंटरेस्ट नहीं है, रुचि नहीं है कि आपको ये जानना है कि पृथ्वी के अंदर क्या क्या चीजें हैं, पृथ्वी के बाहर क्या क्या चीजें, आंतरिक इनसाइड आवर अर्थ और आउटसाइड द अर्थ क्या क्या चेंजेस हो रही है और किनसे बना हुआ है। अगर आपको इनसाइड और आउटसाइड अर्थ की, आउटसाइड मतलब एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर की नॉलेज हो जाए, जिसमें हम लोग एटमॉस्फेयर पूरा पढ़ते हैं अलग से, इनसाइड की नॉलेज हो जाए उसमें हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी पूरा पढ़ते हैं। तो अगर इनकी नॉलेज आपको अगर हो गया आउटसाइड और इनसाइड, तो कहीं ना कहीं आप एक बेहतर model for the conservation of earth and for the betterment of human race you are able to do. इसके लिए आप प्लान बना सकते हो कि मानव विकास के लिए आप एक बेहतर रणनीति बना सकते हैं। Just like onion, the earth is made of several concentric layer with one inside another. कह रहे हैं कि आप प्याज ले लो और प्याज के लेयर बाय लेयर उतारो। प्याज होगा आपके घर पे, आप प्याज काटना, उसकी लेयर बाय लेयर उतारना, या प्याज को बीच में से काट देना, आपको कई सारी सर्कल दिखेंगी। तो जिस तरह से आपके प्याज में, अनियन में, कांदा में इतनी सारी लेयर्स होते हैं, कह रहे हैं वैसे ही लेयर जो है हमारे पृथ्वी में भी है, हमारे अर्थ में भी है। ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल हमारे अर्थ में भी है। The upper most layer earth is called crust. जो बाहरी भाग है उसको हम लोग क्रस्ट बोलते हैं, और जिसपे हम लोग रहते हैं वो लिथोस्फीयर है, जो कि क्रस्ट का ही पार्ट है। और क्रस्ट में ही आपका ओशनिक क्रस्ट भी आता है, मतलब समुद्री तल, ocean. It is thinnest of all the layer. It is about 35 kilometer on the continental mass and only 5 kilometer on oceanic floor. देखिए कैसा लिखा हुआ है। तो जो क्रस्ट है वो सबसे थिनेस्ट पार्ट है, 5 किलोमीटर केवल ओशन की बेड है, मतलब ओशन की लेयर है, और कॉन्टिनेंटल की 35 किलोमीटर। आप ऐसे बना सकते हैं, देखिए ये आपका ओशनिक क्रस्ट है जो कि केवल 5 किलोमीटर है, इसके ऊपर तो फिर पानी है, ओशन है, समुद्र है, और ये है आपका लिथोस्फीयर जो कि 35 किलोमीटर है एवरेज हाइट। और हमारे लेयर की, हमारे पृथ्वी की ये सबसे थिनेस्ट लेयर है। सही बात है। The main mineral constituent of continental mass are silica and aluminium. कह रहे हैं जो कॉन्टिनेंट है वो दो चीज से बना हुआ। देखिए आपने एमसीक्यू देखा था, अभी मैं इससे पहले लगाया था एमसीक्यू का एक पीडीएफ, यहीं से क्वेश्चन है। लोग कहते हैं एनसीईआरटी नहीं पढ़ेंगे, क्यों नहीं पढ़ोगे भाई? एनसीईआरटी से निकल रहा है प्रीलिम्स, फिर पढ़ो ना, जिससे तुम्हारा प्रीलिम्स निकल रहा है उसको नहीं पढ़ोगे, दुनिया भर के मार्केट के रिसोर्स लेके पढ़ लोगे, फिर कहोगे आठ साल हो गया भैया निकला नहीं हमारा। पढ़ते रहो, आठ साल नहीं, ऐसे ऐसे लोग मिल जाएंगे। देखो वीडियो यूट्यूब पे पड़ी हुई है, दस दस साल से तैयारी कर रहे हैं, किताब को घर को पूरी लाइब्रेरी बना दी है, एक हजार किताब रखे हुए हैं। भैया पतली पतली किताब पढ़ो और प्रीलिम्स निकालो और मेंस में अपनी कौशल कला दिखाओ लिखने की। UPSC और द सिविल सर्विस है, आपकी कौशल कला कितनी आप अच्छे से, आपकी बुद्धि विवेक कितनी अच्छी है जिससे आप लिख सकते हो, सोच सकते हो। तो प्रीलिम्स तो निकालना पड़ेगा ना, तभी तो लिखोगे जाके। लिख, प्रीलिम्स के लिए लोग इतनी मोटी मोटी किताबें लेके पढ़ने लगते हैं। भाई ज्योग्राफी के लिए शिवेंद्र सिंह क्यों पढ़ते हो यार? ऑप्शनल था मेरा ज्योग्राफी, तब मैंने शिवेंद्र सिंह पढ़ा, आपको क्या जरूरत है पढ़ने की? मैंने देखा है बच्चे जो है ऑप्शनल उनका Sociology है, ऑप्शनल उनका पॉलिटिकल साइंस है, पढ़ रहे शिवेंद्र सिंह। प्रोफेसर बनना है तो पढ़ो शिवेंद्र सिंह के, ले आओ माजिद हुसैन भी लाओ, शिवेंद्र सिंह लाओ, शिवेंद्र सिंह की अलग अलग पार्ट्स होती है, क्लाइमेटोलॉजी लाओ, ओशनोग्राफी लेके आओ, ले आओ किताबें, पढ़ते रहो, पांच पांच वॉल्यूम की किताबें। यहाँ चार पतली पतली पीडीएफ पढ़ के आपका ज्योग्राफी हो जाएगा। ज्योग्राफी के पंद्रह सवाल आते हैं प्रीलिम्स में और पच्चीस सवाल आते हैं एनवायरमेंट के। कितने हो गए जोड़ो?
और दोनों में बहुत कम पढ़ना है, दोनों ही ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट आपका 40 दिन मैक्सिमम। आप बहुत स्लो लर्नर हो तो 40 दिन के अंदर ये दोनों तैयार हो जाएगा। प्रीलिम्स में भी बहुत समय है, आराम से 40 दिन के अंदर ये आपके 40 सवाल हो जाएंगे। ये मेरी गारंटी है, मेरी रणनीति है, Prisha IAS की जो रणनीति चल रही है उससे जुड़े रहो। हर क्लास को देखो शुरू से लेकर आखिरी तक, क्योंकि बीच बीच में आपको आपकी जो है ना बुद्धि को जगाया जाता है। आप जो सो जाते हो ना पढ़ते पढ़ते, उसको जगाया जा रहा है आपको। वेकअप कॉल हो रहा है, वेकअप कॉल के लिए आपको ना वीडियो देखना पड़ेगा, क्लिक करके निकल जाओगे उससे नहीं होगा। वीडियो को देखो, नोट डाउन करो क्या बोल दिए सर, क्योंकि हम सब लोग जो बोल रहे हैं ना वो एक्सपीरियंस से बोलते हैं। खासकर मैं अपनी बात बात करूं तो मैं तो वो कोशिश करता हूं वो गलती तुम ना करो जो गलती हमने कर दी है, मैंने कर दी है। ठीक है, ज्यादा पढ़ लोगे पढ़ाने लगोगे। सिलेक्शन लेना है ना तो सिलेक्शन लेना है तो पढ़ो जो कह रहा हूं। तो देखिए कॉन्टिनेंटल मास जो है ये किससे बना हुआ है? सिलिका और एल्यूमिनियम से बना हुआ है। तो लिख लो, continental mass is made of silica and aluminium, और इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? सियाल। क्या बोलते हैं? सियाल। तो कॉन्टिनेंट किससे बना हुआ है? सियाल से बना हुआ है। And it is thus called sial. The oceanic crust mainly consist of sial and magnesium, it is called sima. अगर हम बात करें ओशनिक क्रस्ट की, ये रहा ओशन, ये दो चीज से बना हुआ है, सिलिका से बना है और मैग्नीशियम से बना है। अगर मेटल की नॉलेज होगी तो तुम बताओ एल्यूमिनियम भारी है कि मैग्नीशियम भारी है, खुद ही बताओ भारी कौन है। इसीलिए ये इसको हम लोग शॉर्टकट में सीमा बोलते हैं, सीमा से बना हुआ है। तो जीरो से 35 किलोमीटर तक, लगभग एवरेज 35 किलोमीटर तक आपका होता है क्रस्ट, और क्रस्ट के नीचे 35 से लेकर 2900 किलोमीटर तक, 2900 किलोमीटर तक एक अगली लेयर आती है जिसको हम लोग कहते हैं मेंटल। क्या लिखा है? Just beneath the crust the mantle which is extended up to depth of 2900 kilometre below the crust. यहां से भी क्वेश्चन बन गया। और बताओ, देख रहे हो क्वेश्चन, मैं अभी एक पेज पढ़ाया हूं, एक पेज से तीन एमसीक्यू आपको बता दिया हूं जो कि पेपर में पूछे गए हैं। थोड़ा सा भी बुद्धि भगवान ने दिया हो तो आप देख लेना, ये सारे सवाल आए हुए हैं। हम लोग रिवाइज कर, हम लोग ऑलरेडी मैं, मैं तो मैप करके पढ़ाता हूं। एक तरफ रख लो सवाल, एक तरफ रख लो किताब, और मैप करते जाओ और पढ़ते जाओ, सबसे बढ़िया तरीका। ये तीनों सवाल आए हुए हैं। जो मैं अभी डेटाबेस लिखवा रहा था आईयूसीएन द्वारा, क्या लिखा है? The crust form only 0.5% of the volume of earth and 16% of mantle and 83% make the core. The radius of earth is 6371। तो अगर हम एनसीईआरटी का डेटा कोट करें, ठीक है, तो 6371 है।
ये लिख लीजिएगा, ये भी सवाल आया है, एसएससी का क्वेश्चन है ये। वैसे रेडियस ऑफ अर्थ ये एसएससी में पूछा गया था एक साल, ठीक है, वहां पे ऑप्शन दिया था, तो ये एनसीईआरटी का ही हम मानेंगे सही, 6371 किलोमीटर। कुछ किताबों में 75 होता है, 78 होता है, 73 होता है, लेकिन एनसीईआरटी ही का ही जो है डेटा जो है ऑथेंटिकेट डेटा माना जाता है, जो कि तिरसठ इकहत्तर मतलब 6371 किलोमीटर जो है रेडियस है पृथ्वी की। याद रखिएगा इस बात को। डायमीटर बोले तो 2 कर देना इसका, तो कितना हो जाएगा, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, कैरी वन, टू थ्री जा सिक्स, सेवन, ये हो गया ट्वेल्व, बारह हजार सात सौ बयालीस, ये डायमीटर हो गया। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। लिखा the inner most layer is core with radius of about 3500 kilometer and it is mainly made of nickel and iron. It is called NIFE. लिखा गया है यहाँ पे, समझिए आप, समझ, अभी थोड़ी देर में आपको कोर के बारे में भी बताऊंगा कि कोर में टेम्परेचर भी ज्यादा होता है, टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से कोर को लिक्विड होना चाहिए था, लेकिन कोर के दो पार्ट हो जाते हैं, interior core and outer core. ये आपका आउटर कोर हो जाता है, sorry this is outer core और इंटीरियर कोर। आउटर कोर आपका सॉलिड, क्या कहते हैं, लिक्विड पार्ट होता है, सेमी लिक्विड होता है, मतलब विस्कस होता है, और ये आपका सॉलिड होता है। जबकि यहाँ के टेम्परेचर लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा होता है, विस्कस नेचर का होता है। ठीक है, ये भी आपको जान के आश्चर्य होगा। ठीक है, अगला है रॉक एंड मिनरल। पृथ्वी पे तीन तरह के या तीन फीचर तरह के रॉक पाए जाते हैं। अब मेंस का क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो वहां पे प्राइमरी रॉक का क्वेश्चन बना था, याद है आपको मेरी पहले लेक्चर? अगर आपने मेरा पहला लेक्चर देखा होगा तो मैंने प्राइमरी रॉक का क्वेश्चन किया था। अब देखो, अब इंपॉर्टेंस देखो प्राइमरी रॉक का। मेंस के सवाल में 2022 के मेंस में ज्योग्राफी में प्राइमरी रॉक का क्वेश्चन आता है, जिसका ओरिजिन क्लास 7 के एनसीईआरटी में दिया हुआ है। कभी सोचा है आपने कि मेंस का सवाल आप देखिए क्लास 7 के एनसीईआरटी कोट कर सकते हैं, वहां पे यहीं पे दिया हुआ है रॉक के बारे में। तो प्राइमरी रॉक क्या होता है? इग्नियस रॉक होता है। आपको इग्नियस रॉक की क्या बतानी, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर बतानी है। जब आप अपने आंसर राइटिंग का बॉडी चालू करोगे, इंट्रोडक्शन चालू करोगे, तो वहां पे आप बताओगे ना अबाउट रॉक। अबाउट रॉक में आप इग्नियस रॉक के बारे में लिखोगे, वो प्राइमरी रॉक है, उसके बारे में डेफिनेशन कहां से मिलेगा? ये कोट कर दो इस, इस चैप्टर के क्लास 7 का, आपको सबसे ज्यादा मार्क्स मिलेगा, क्योंकि एग्जामिनर को भी एनसीईआरटी की लैंग्वेज चाहिए। सही बात बताया तो आपको। रॉक एंड मिनरल, क्योंकि रॉक एंड मिनरल की स्टडी करके भी हम पृथ्वी के संरचना के बारे में जान सकते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ के बारे में हम रॉक की स्टडी करके भी बता सकते हैं।
क्यों? क्योंकि रॉक कैसे बना? रॉक बना है मैग्मा के वॉल्केनिक इरप्शन होने से, जो बाहर लावा निकला, जो ठंडा हुआ, सॉलिडिफाई हुआ है, उससे बनी है रॉक। तो पृथ्वी के अंदर से जो निकलेगी, अभी हम और एक संरचना बताएंगे कि ये जो डिवीजन है, एक एथेनोस्फीयर होता है, दुर्बलता मंडल होती है, वहां से ये बाहर निकलता है उसके क्रैक से। बताएंगे कि हमारा अर्थ जो है वो प्लेटो से बना हुआ है, वो अलग एक टॉपिक है, plate tectonic theory, continental drift theory, एक अलग लेक्चर आएगा जिसपे मैं आपको बताऊंगा कि हमारी जो पृथ्वी है वो प्लेटो से बनी हुई है और हमारा जो पूरा ये कॉन्टिनेंट है वो कितने प्लेट्स में डिवाइड है, मेजर और माइनर, वो पूरा एक लेक्चर आएगा आपका। तो rock and mineral. The earth crust is made of various type of rock. Any natural mass of mineral matter that make up earth crust is called rock. Rock can be different color, size and texture. अब अगर किसी ने आंसर राइटिंग लिखा होगा तो वहां पर थोड़ा सा जस्टिफाई ये लिख दिया होगा तो उसका थोड़ा आंसर बढ़िया हो गया होगा। There are three major type of rock, igneous rock, sedimentary rock and metamorphic rock. और इग्नियस रॉक को ही बेटा प्राइमरी रॉक बोलते हैं, इसी से सारे बने हुए हैं, इसी के कंपोजिशन को चेंज होने से सारे बने हुए हैं। इग्नियस रॉक ही जो है आपका प्राइमरी रॉक है, यही मेंस का क्वेश्चन था। वो तो देखिए मेंस में डायरेक्ट स्टैटिक क्वेश्चन तो आता नहीं है, डायनेमिक और स्टैटिक को मिक्स करके आता है, बट उसका एक पोर्शन जिसमें आप चार नंबर का जो कोटेशन दे सकते हो वो तो स्टैटिक है ना, वो तो आप दे सकते हो यहां से। आगे पढ़िए, when the molten magma cools it become solid rock thus form is called igneous rock. देखिए चलिए बता देते हैं फिर बता कह रहे जब मोल्टन मैग्मा जब बाहर निकलता है उसके ठंडा होने से जो रॉक बनता है उसको हम लोग इग्नियस रॉक बोलते हैं। अब इग्नियस रॉक देखिए इतना गर्म होता है कि इसमें कोई फॉसिल फ्यूल नहीं पाया जाता है, कोई फॉसिल फ्यूल के चांसेस नहीं होते क्योंकि बहुत ही ज्यादा गर्म होता है और इसके निकलने से अगर इसमें कोई कोई भी एनिमल या कोई ऐसा चीज इसमें जाता है जिससे कि फ्यूल बनता है वो पॉसिबल ही नहीं क्योंकि वो खत्म हो जाएगा। तो फॉसिल फ्यूल या पेट्रोलियम प्रोडक्ट इग्नियस रॉक में नहीं पाए जाते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो फॉसिल फ्यूल या इग्नियस किसमें पाए जाते हैं? ये सेडिमेंट्री रॉक में पाए जाते हैं क्योंकि वो लेयर बाय लेयर होते हैं, वो थोड़े सॉफ्ट होते हैं, इसमें डिके होता है सब्सटेंस का, जो भी एनिमल्स या प्लांट्स होते हैं। They are called primary rock. देख रहे हैं, मेरी पहली वीडियो किसी ने देखा हो ना आंसर राइटिंग का तो देख लेगा, यहीं से प्राइमरी रॉक के बारे में था। There are two type of igneous rock, intrusive rock and extrusive rock. अब देखिए जो वॉल्केनिक इरप्शन होके बाहर आ गया, समझिएगा मैं थोड़ा सा इसको आपको समझाने की कोशिश करता हूं। लेट्स सम इंफॉर्मेशन और सम क्वेश्चन।
देखिए रॉक होता क्या है कि ये आपका एस्थेनोस्फीयर है यहाँ पे, ठीक है, एस्थेनोस्फीयर है, यहाँ पे मैग्मा भरा हुआ है। मैग्मा, देखिए मैग्मा कैसे बनता है मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। मैग्मा बनता है इन्हीं रॉक के, जो इंटरनल रॉक है इसमें रेडियो एक्टिव सब्सटेंस पाए जाते हैं। अब रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के फ्यूजन से, न्यूक्लियर फ्यूजन से ये रॉक जो होते हैं मेल्ट होते हैं, पिघलते हैं अब अंदर ही, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। और ये जब टेम्परेचर मेल्ट होते हैं या पिघलते हैं सेमी सेमी सॉलिड में या सेमी लिक्विड बोलना चाहिए, सेमी लिक्विड में ये कन्वर्ट होते हैं और इस तरह से कन्वर्ट होते हैं और ये फिर ऊपर की तरफ जाने लगते हैं। तो ये जो मैग्मा जो बाहर निकल के ठंडा हो जाता है उसको हम लावा बोल देते हैं। तो लावा मैग्मा में क्या अंतर है, जो बाहर निकल के कूल डाउन हो जाता है, कूल मैग्मा को हम लोग लावा बोल देते हैं। तो जब ये बाहर कुछ मैग्मा अंदर ही रह जाते हैं, यहाँ पे सॉलिडिफाई होते हैं इनसाइड, और कुछ बाहर होते हैं। तो जो अंदर हो जाते हैं इसको कहते हैं इंट्रूसिव रॉक, मतलब अंदर रह गया है, इग्नियस रॉक का ही पार्ट है, ये बने इग्नियस रॉक ही बने, इग्नियस रॉक ही है, इग्नियस रॉक, ठीक है। लेकिन जो बाहर निकल गए वो हो गए एक्सट्रूसिव रॉक, जिसको हम लोग वॉल्केनिक भी कहते हैं। एक्सट्रूसिव जो बाहर आ गए इसको हम लोग बोल दिए extrusive rock, extrusive igneous rock. और जो अंदर सॉलिडिफाई हो गया, ऐसे लेयर बना लिया ऐसे ऐसे, ये आपका हो गया इंट्रूसिव, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। इन दोनों में ही मैग्मा नहीं, इन दोनों में ही टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है और कोई फॉसिल नहीं पाई जाती, कोई लेयर नहीं पाई जाती है। तो जो इग्नियस रॉक है ये दो तरह के होते हैं, इंट्रूसिव, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक और दूसरा एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। और दोनों में ही फॉसिल्स नहीं पाए जाते, नो फॉसिल्स फाउंड, यानी कोई पेट्रोलियम प्रोडक्ट आपको यहां पे नहीं मिलने वाला है। नो लेयर्ड फॉर्म, कोई लेयर नहीं पाई जाती है। और टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, टेम्परेचर इज वेरी हाई। ये फीचर आपको लिखना था किसके बारे में, प्राइमरी रॉक के बारे में लिखना था।
आप एग्जाम्पल भी लिख सकते थे, प्राइमरी रॉक का एग्जाम्पल आप प्लूटोनिक रॉक लिख सकते हैं, ठीक है, प्लूटो प्लूटोनिक रॉक भी लिख सकते हैं, ग्रेनाइट लिख सकते हैं, डोलेमाइट लिख सकते हैं, मैग्नेटाइट लिख सकते हैं। ये सारे एग्जाम्पल हैं किसके, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक के, आप लिख सकते हैं। एक्सट्रूसिव के आप लिख सकते हैं, बसाल्ट लिख सकते हैं, ठीक है, ये सारे आप लिख सकते हैं। इनकी फोटो मैं कभी फिर जब मैं रॉक पढ़ाऊंगा तो आपको समझा दूंगा। दूसरे तरह की जो रॉक होती है इसी क्लाइमेटिक कंडीशन से, जैसे कि वेदरिंग, इरोजन, ये टूटती हैं और लेयर बाय लेयर डिपॉजिट होती हैं। और ऐसे रॉक कैसे होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक होते हैं। सेकंड जो टाइप का रॉक होता है वो सेडिमेंट्री रॉक होता है, sedimentary rock. This rock is found due to the erosion, जो जियोलॉजिकल प्रोसेस है, इरोजन, डिपोजिशन, इग्नियस रॉक के टूटने से, या मेटामॉर्फिक भी कहते हैं। इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक मैं भी रॉक साइकिल लिखवा दूंगा। इग्नियस रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक के टूटने से, broken of igneous rock and metamorphic rock, और इनके डिपोजिशन से जो रॉक तैयार होती है उसको हम लोग इग्नियस सेडिमेंट्री रॉक कहते हैं। सेडिमेंट्री रॉक लेयर फॉर्म में होती है, सेडिमेंट्री रॉक लेयर फॉर्म में होती है, ऐसे लेयर फॉर्म में होती है। तो जब लेयर होगी तो इसके बीच में मान लीजिए कोई कुत्ता, बिल्ली, जानवर, पेड़ पौधा कुछ भी आ गया, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बेटा, फॉसिल में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि सेडिमेंट्री रॉक में फॉसिल पाया जाता है। ये लेयर्ड स्ट्रक्चर होते हैं। कैसे होते हैं? लेयर्ड स्ट्रक्चर होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? लेयर्ड स्ट्रक्चर होते हैं। फॉसिल पाया जाता है, सॉफ्ट होते हैं, ये सॉफ्ट रॉक में आते हैं, सॉफ्ट रॉक होता है। और मैं आपको एक बता दूं कि अर्थ की जो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें 75% जो है वो सेडिमेंट्री रॉक से ही बना हुआ है, ठीक है। एग्जाम्पल इसके होंगे chalk, dolomite, mica, coal, gypsum. Gypsum बहुत इंपॉर्टेंट है, जिप्सम तो इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं क्या बताऊं, क्योंकि जिप्सम से क्या बनता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, पीओपी। पैर वैर टूट गया आपका, डॉक्टर प्लास्टर चढ़ाता है, वो यही चलाता है। इसका फॉर्मूला आपको बता दें जिप्सम का, calcium sulphate two H two O dihydrate. इसका क्या होता है, calcium sulphate half H two O. Chemistry भी घुसा दिया इसी में मैंने, देखो केमिस्ट्री, ये देख रहा हो, नॉलेज साइंस भी आती है मेरे को, मैंने इसे मिक्स कर दिया। कौन कहता है कि ज्योग्राफी जो है ह्यूमैनिटीज का सब्जेक्ट है, साइंस है भैया। जिप्सम देखो केमिस्ट्री है, जिप्सम का यूज बहुत ज्यादा है हमारे टॉय इंडस्ट्री में, मेडिकल इंडस्ट्री में। पैर वैर टूट गया तुम्हारा तो प्लास्टर चढ़वा लेते हो, जो प्लास्टर चढ़ता है वो किसका होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी होता है। वो किससे मिलता है, सेडिमेंट्री रॉक से। The best example limestone.
डोलेमाइट, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं आपके? लाइमस्टोन कितना चमकता है सफेद, चूना पत्थर, ये सब एग्जाम्पल है किसके? सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल। तीसरा metamorphic rock, third is metamorphic rock, जो कि केमिकली और चेंज होने से किसके, मेटा का मतलब होता है चेंज, मेटामॉर्फिक रॉक ये इग्नियस रॉक से चेंज होने से या सेडिमेंट्री रॉक के स्पेशल कंडीशन चेंज होने पे टेम्परेचर से आपका तीसरा रॉक मिलता है metamorphic rock. Metamorphic rock, metamorphic rock, meta का मतलब ही होता है चेंज, मेटा मतलब होता है मेटावर्स, सुने हो तुम लोग, मेटावर्स चल रहा आजकल इस, ठीक है। ये हार्ड होते हैं और, और इसमें भी कोई फॉसिल्स नहीं होता, ठीक है। So they are hard, they are hard and no fossils found, no fossils found, कोई फॉसिल नहीं पाया जाता, ठीक है। इसके एग्जाम्पल है आपका डायमंड, वाह बेटा डायमंड, याद रखना, डायमंड खरीदोगे ना घर बिक जाएगा। डायमंड किसका एग्जाम्पल है? मेटामॉर्फिक का। तो आप लोग को डायमंड खरीदने के लायक बना रहे हैं हम लोग, ठीक है, पढ़ा लो अच्छे से फिर डायमंड की रिंग खरीदना। डायमंड क्या है? मेटामॉर्फिक रॉक है, ठीक है। पेपर में क्वेश्चन आया था, देखो मेरे पास क्वेश्चन है कि which of the following is not example of metamorphic rock, marble, quartz, salt, granite. ये आया हुआ क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। इसके बाद है रॉक साइकिल। रॉक साइकिल तो सबसे पहले क्या बनेगा? इग्नियस रॉक, ठीक है, इग्नियस रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक और यहां लिख लेना सेडिमेंट्री रॉक। तो इग्नियस रॉक टूट के वेदरिंग क्लाइमेटिक कंडीशन से किसमें कन्वर्ट होगा? सेडिमेंट्री में, वेदरिंग से, वेदरिंग से। और sedimentary rock change in temperature and pressure, change in temperature and pressure convert होगा मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है। और यही इग्नियस भी कन्वर्ट किसमें होगा? मेटामॉर्फिक में, same change, change in change change in temperature and pressure, ठीक है। तो ऐसे आप लगा दो, ये आपका बन गया साइकिल, ठीक है। इसको कहते हैं हम लोग रॉक साइकिल, अरे रॉक साइकिल कहते हैं। फिर से आते हैं एनसीईआरटी पे, ठीक है। इग्नियस लैटिन वर्ड से बना जिसका मतलब होता है आग। इग्नियस क्या होता है? लैटिन वर्ड से बना होता है, इग्नियस लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है फायर, आग। फिर आते हैं वापस अपने पीडीएफ पे, एनसीईआरटी पीडीएफ पे।
उम्मीद है बहुत इंटरेस्टिंग वे में मैं आप कनेक्ट कर रहा हूँ सब कुछ, जहां इंफॉर्मेशन जितनी चाहिए होगी और आप समझने की कोशिश कर रहे हो होगे। ये देखिए आगे आपका ये इंट्रूसिव मैंने आपको समझा दिया था, intrusive rock and extrusive rock. Can you imagine a lava coming out from volcano? Lava is actually a fire red molten magma coming out from the interior of earth on its surface. When it, this molten lava come out earth surface, it rapidly cool down and becomes solid. Rock formed in such a way is uh, such way on the crust is called extrusive igneous rock and they have a very fine grain structure. For example, basalt. देखिए ये रहा आपका डेटा। आपसे पूछ लेगा कि बसाल्ट किस तरह का रॉक है, तो बसाल्ट कैसा है? एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक है। The Deccan plateau is made of basalt rock. Deccan plateau किससे मिला हुआ है, किससे बना हुआ है, ये भी पूछ लेता है सवाल। डेक्कन प्लेट्यू किससे मिला है? बसाल्ट रॉक से बना। Sometime the molten magma cool down deep inside the earth crust and this type of rock is known as intrusive rock. इसका एग्जांपल क्या है? ग्रेनाइट। तो ग्रेनाइट कैसा एग्जांपल है? ग्रेनाइट आपका इंट्रूसिव रॉक का एग्जांपल है। फिर लिखा है rock roll down and crack and hit each other and broken down into small fragment. This small particle is called sediment and this sediment are transported and deposited by the wind and water etc. This loose sediment are compressed and hardened to form layer of rock and this type of rock is called sedimentary rock. अभी समझाया थोड़ी देर पहले। For example, sandstone is a made of grain of sand and this rock may also contain fossil of plant, animal, other microorganism that once live on the on them. Igneous and sedimentary rock can change into metamorphic rock under great heat and pressure. For example, clay change into slate and limestone change into marble. Rock are very useful to us. क्यों जरूरी है? देखो भैया, रॉक से बहुत कुछ मिलता है, मिनरल्स मिलता है हमें, ठीक है, बहुत सी चीजें हमें रॉक से मिलती है। रॉक हमारे डेली लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, चाहे हमें बिल्डिंग बनाने हो, सड़कें बनाने हो, सब हमें मिलता है। फॉर एग्जाम्पल सेवन स्टोन, पिट्ठू, होप, ये फाइव स्टोन, ये सारे एग्जाम्पल हैं जो कि हमारे डेली लाइफ में यूज करते हैं। ग्रेन कहीं ना कहीं हम जो है रॉक से, हमारे देखिए ये रेड फोर्ट, ताजमहल, ये सब किससे बना है? रॉक से बना। अगर ये ना होता तो रॉक होता। जैसे रेड ये सैंड स्टोन से बना हुआ है, कौन सा? लाल किला। ये आपका मार्बल, व्हाइट मार्बल से बना है। तो अगर हमारे पास रॉक नहीं होते तो इंदर सुंदर सुंदर जो आप घूमने जाते हो, ठीक है, वो जा पाते, ऐसे मॉन्यूमेंट्स नहीं बन पाते। ये रॉक साइकिल का फोटो दिया हुआ देखो, मैग्मा निकला तो इग्नियस बना, इग्नियस टूटा सेडिमेंट्री बना, सेडिमेंट रॉक बना, वही मेटामॉर्फिक के चलता रहता है। This is known as rock cycle. तो मैंने आपको रॉक साइकिल बहुत प्यार से समझाया है, पढ़ लो एक बार, रीडिंग मार लो, ठीक है। अगेन इंपॉर्टेंस बता रहे हैं, रॉक से हमें कोयला मिलता है, नेचुरल गैस मिलता है, पेट्रोलियम मिलता है, और बिना पेट्रोलियम, कोयला, एल्यूमिनियम, गोल्ड, यूरेनियम, ये सब मिलता है हमको किससे? रॉक से। और इसके बिना हम जी नहीं पाएंगे, खत्म हो जाएंगे, हमारा जीवन ही नहीं, हमारी निर्भरता है इसके ऊपर, डिपेंडेंसी है। क्वेश्चन ये भी बन जाएगा आपका, डिपेंडेंसी के बारे में बताओ, रॉक की डिपेंडेंसी हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है, अपनी अपनी विवेचना करो इस पर, ये भी क्वेश्चन मेंस का बन जाएगा।
ठीक है जी। ये सवाल, ये चैप्टर था किसका, सेवेंथ क्लास का था। अब इसी को मैप करते हुए आप इलेवेंथ पे आ जाइए, इलेवेंथ क्लास के एनसीईआरटी पे आ जाइए। तो ज्योग्राफी तो आपको मैपिंग से ही पढ़नी है, मैं आपसे बता दूं, बिना मैपिंग के आप नहीं पढ़ पाओगे। बिना मैपिंग के पढ़ रहे हो तो गलत पढ़ रहे हो, गलत तरीके से पढ़ रहे हो। ये रहा आपका इलेवेंथ क्लास, ये रहा आपका इलेवेंथ क्लास के एनसीईआरटी। तो कैसे पढ़ना है आपको, मैंने अभी थोड़ी देर में समझाया, फिर बता देता हूं। आप चैप्टर मैप करेंगे, ठीक है। तो इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ के लिए आप पहले सेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी पढ़ेंगे, उसको खत्म करने के बाद आप इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी पढ़ेंगे। जब ये भी तैयार हो जाएगा तो एक तरह से आपका ऑलरेडी जो है फाउंडेशन रेडी हो गया है, उसके बाद आप मेंस के लिए स्टैंडर्ड बुक पढ़ेंगे। ये आपका फ्लो होना चाहिए। हमारे जो लेक्चर हैं और हमारे जो क्लास नोट्स आपको जो दिया जाएगा वो सब इसी को इंक्लूड करके बनाया गया है। ये तीन काम जो आपको कहा जा रहा है ये ऑलरेडी इंक्लूडेड है नोट्स में। ये नोट्स जो आपको दिया जाएगा, और नोट्स कहाँ मिलेगा, नोट्स के लिए आपको App Download करना पड़ेगा, उसी में मिलेगा आपको नोट्स। कुछ फ्री नोट्स हैं, कुछ पेड नोट्स हैं। तो बेहतर जो नोट्स है, दी बेस्ट कंटेंट रिसर्च करके 10-15 किताबों को पढ़ के जो बनाया जाता है, आप 15 किताब मत पढ़िए, टीचर 15 किताब पढ़ता है, कंटेंट टीम 15 किताब पढ़ के तैयार करती है। तो ये है आपका इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। इसमें अभी हम इसको देखेंगे, बात करेंगे, जो मैं डायरेक्ट सोर्स के बारे में बात कर रहा था। डायरेक्ट सोर्स यहाँ पे देखिए, मैं आपको पूरा जिस्ट एक बार दे देता हूँ पढ़ाने से पहले। फिर इनडायरेक्ट सोर्स के बारे में बात करिए, ये रहा इनडायरेक्ट सोर्स। अर्थक्वेक के बारे में बात करते हैं, उसके बाद अर्थक्वेक वेव के बारे में बात करेंगे, जो कि आपका एस वेव, पी वेव के बारे में बात करेंगे। ये देखिए यहाँ पे वेव दिया हुआ, वेव आपको पता है ना, साइनोसाइडल वेव होती है, इसकी फ्रीक्वेंसी होती है और एम्पलीट्यूड होता है। ये रहा पी वेव, एस वेव, ठीक है। ये आपके बारे में ये सब चीजें हैं। ये देखिए, ये जो मैंने आपको पी वेव का शैडो जोन बताया था, ये देखिए पी वेव का शैडो जोन बताया था आपको, ये ये रहा, ये ये दिस इज पी वेव और ये एस वेव का शैडो जोन था, ठीक है। कैसे नापते हैं ये भी पूछा जाता है, रिचर स्केल से नापते हैं अर्थक्वेक को, ठीक है। किस स्केल से? रिचर स्केल से। वन डे एग्जाम में पूछा था ये रिचर स्केल। मेरे द्वारा लिख, हम Prisha IAS के द्वारा जो भी बातें कही जाती, एक एक शब्द एक एक सवाल है। अगर इसकी महत्वता आप समझ पाए तो एक एक शब्द एक एक सवाल है, याद रखिएगा इस बात। ऐसे कोई भी हवा में बातें नहीं की जाती है। हवा में बात करने दूसरे इंस्टीट्यूट होंगे, हम लोग हवा में बात नहीं करते हैं, ठीक है। ये देखिए क्रस्ट, मेंटल, ठीक है, सारी बातें देखिए हम आपको बताए भी थे, यही सब कुछ है। देखिए हिमालय रीजन की थिकनेस भी दी गई है, देखिए क्रस्ट के बारे में है ये क्रस्ट, ये मेंटल।
ये देखिए, ये डिस्कस किया था मैंने आपको, कोर उनतीस सौ किलोमीटर, ठीक है। ये देखिए पूरा volcano, type of volcano, intrusive volcano, extrusive volcano. तो आप देखिए सेवेंथ में इंट्रोडक्शन कर दिया गया था और उसकी व्याख्या इलेवेंथ में है। इस तरह से कोई आपको नहीं समझा पाएगा कि आप पहले सेवेंथ की एनसीईआरटी पढ़िए फिर उसको इलेवेंथ में मैप करिए, ठीक है। विराम लेते हैं हम लोग, आज की क्लास यहीं तक रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज की ये जो भूगोल की क्लास थी जिसमें हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी स्टार्ट कर चुके हैं थ्रू द एनसीईआरटी, बहुत अच्छा लगा होगा आपको, रोचक लगा होगा। अभी रोचक वर्ड हमें हरियाणा के बच्चों ने दिया। मैं हरियाणा पढ़ाने जाता था एक संस्था में, तो बोलते मास्टर थोड़ा रोचक सा पढ़ा दे, तो मैंने कहा क्या मुजरा करूँ यहाँ पे बैठ के। <laughs> तो वैसे UPSC के बच्चे ऐसे नहीं होते, वो अलग एक सेट ऑफ था एक, तो रोचक ही लगा होगा आपको, उम्मीद करता हूँ। और इसको पढ़िए, Prisha IAS के ऐप को डाउनलोड करिए। जितना ज़्यादा आप डाउनलोड करेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, उतनी ही एनर्जी हमें मिलती जाएगी। आपका लाइक, डाउनलोड, कमेंट हमारे लिए पावर बूस्टर है। आपको हर दिन एक नया कंटेंट, एक बेहतरीन कंटेंट मिलेगा और हर दिन आप अपने मंजिल की सीढ़ी पे पहुंचने की पहुंचने के लिए और आपको पहुंचाने के लिए हमारा प्रयासरत रहेगा। हाथ पकड़ के हम लोग आपको आपकी मंजिल तक ले जाएंगे, लेकिन उस हाथ तो आपको देना पड़ेगा और हाथ देने के लिए आपको Prisha IAS का App Download करना पड़ेगा। मात्र नौ सौ निन्यानवे मासिक किस्तों पे आपको अफसर बनाया जा रहा है, आपको सिविल सर्वेंट बनाया जा रहा है। तो जुड़िए Prisha IAS से। Signing off myself Anuj sir, take care, have a nice day.